नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Sumit kadel. बहुत दिनों बाद आपके सामने आया हूं एक नया वीडियो लेके। दोस्तों, Pathaan ने बॉक्स ऑफिस को लूट लिया है। इसने सारे रिकॉर्ड को चकनाचूर कर दिया, हर एक रिकॉर्ड को ध्वस्त कर दिया, तोड़ दिया, बर्बाद कर दिया। किसी ने नहीं सोचा था कि Pathaan बॉक्स ऑफिस पे ऐसा कारनामा रचेगी, ऐसा इतिहास रचेगी। हमको मालूम था कि ये फिल्म ब्लॉकबस्टर होगी, बहुत अच्छा बिजनेस करेगी, लेकिन इस लेवल पे बिजनेस करेगी ये किसी ने इमेजिन भी नहीं किया था। पिछले दो सालों से लोगों ने ये कहना चालू कर दिया था कि बॉलीवुड इंडस्ट्री खत्म हो गई है, साउथ ने कैप्चर कर लिया है, और जहां तक ये बात भी सही थी। भूल भुलैया टू, दृश्यम टू और ब्रह्मास्त्र जैसी फिल्मों ने किसी तरह से जो सांसें बॉलीवुड की बचाए रखी, लेकिन बॉलीवुड को जिंदा किया Shahrukh khan साहब की Pathaan ने। बॉलीवुड के फेफड़ों में ऑक्सीजन भरी Pathaan ने, और सारे रिकॉर्ड्स आज तक जो हिंदी सिनेमा में बने थे सबको तोड़ दिया। जब आज मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, यानी सेकंड संडे, Pathaan ने बॉक्स ऑफिस पे लगभग 430 करोड़ की कमाई कर ली है। कल सोमवार को ये kgf 2 का रिकॉर्ड तोड़ देगी, जिसने 434 करोड़ रुपए कमाए थे हिंदी में। और 15-20 दिनों में 95% चांस है कि ये बाहुबली 2 के रिकॉर्ड को भी तोड़ देगी, यानी 510 करोड़ जो बाहुबली के हिंदी वर्जन ने कमाए थे, बाहुबली 2 की बात कर रहा हूं मैं, उसको भी ये तोड़ देगी और हिंदी सिनेमा की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर बन जाएगी। बन चुकी है, लेकिन अक्रॉस ऑल लैंग्वेजेस में बाहुबली 2 के कलेक्शन सबसे ज्यादा थे, हिंदी में Pathaan उसको तोड़ के खत्म कर देगी। दोस्तों, Pathaan ने कम से कम 100 रिकॉर्ड बनाए हैं, ऑल टाइम रिकॉर्ड्स। लेकिन आज मैं आप लोगों को जो top 10 most special all time records Pathaan ने बनाए हैं इसके बारे में बताऊंगा। बहुत लोगों को तो ये मालूम भी होगा, जिसको मालूम नहीं होगा वो मेरे वीडियो से अपडेट हो जाएंगे। पहला रिकॉर्ड, Pathaan हिंदी सिनेमा की पहली फिल्म होगी जिसने 400 करोड़ की कमाई नेट हिंदी में इंडिया में की हो। जी हां, Shahrukh khan ने 400 करोड़ का क्लब Pathaan के साथ खोल दिया है। 100 करोड़, 200 करोड़ और 300 करोड़ का क्लब आमिर खान साहब ने खोला था। 400 करोड़ का क्लब Pathaan खोलेगी और जहां तक कि 500 करोड़ का क्लब भी हिंदी सिनेमा के लिए Shahrukh khan साहब की Pathaan खोलेगी। दूसरा रिकॉर्ड दोस्तों, Pathaan एक पहली फिल्म होगी हिंदी सिनेमा की जिसने 70 करोड़ के फिगर को छुआ हो। तीसरा रिकॉर्ड, Pathaan पहली फिल्म होगी हिंदी सिनेमा की जिसने सिंगल डे में 60 करोड़ रुपए की कमाई की हो, 60 करोड़ का फिगर को छुआ हो। चौथा रिकॉर्ड, Pathaan पहली फिल्म होगी जिसने डे वन वर्ल्ड वाइड अपने सिंगल डे में 100 करोड़ ग्रॉस की कमाई की हो। पांचवा रिकॉर्ड, Pathaan पहली फिल्म होगी हिंदी सिनेमा की जिसने पहले दो दिनों में ही 100 करोड़ की कमाई कर ली हो। Pathaan ने अपने पहले दो दिनों में 120 करोड़ प्लस की कमाई की थी। छठवां रिकॉर्ड, Pathaan ओवरसीज में बॉलीवुड की हाईएस्ट ग्रॉसिंग मूवी बन चुकी है।
300 करोड़ प्लस का कमाई इसने कर लिया है और इसका लाइफ टाइम कलेक्शन लगभग 380 से 400 करोड़ जाने की उम्मीद है। सातवां रिकॉर्ड, Pathaan बॉलीवुड की पहली फिल्म होगी जिसने 800 करोड़ की कमाई ओवरसीज मार्केट में की हो। दोस्तों, आपको एक बार बता दूं कि चाइना के कलेक्शंस को मैं इसमें नहीं ले रहा हूं, ना कि हाईएस्ट ओवरसीज रिकॉर्ड में, ना कि 800 करोड़ के रिकॉर्ड में। चाइना को अगर हम बात दें तो Pathaan पहली फिल्म होगी जिसने ओरिजिनल लैंग्वेज में इतना रिकॉर्ड बनाया हो। आठवां रिकॉर्ड, Pathaan पहली फिल्म होगी जिसने अपने पहले हफ्ते में ही 300 करोड़ की कमाई कर ली हो। नौवां रिकॉर्ड, Pathaan पहली फिल्म होगी जिसने अपने पहले हफ्ते में ही 50 करोड़ प्लस की कमाई 4 बार की हो। किसी बॉलीवुड फिल्म ने अपने पहले हफ्ते में एक बार से ज्यादा 50 करोड़ की कमाई नहीं की है। हिंदी में Pathaan पहली फिल्म होगी जिसने ये रिकॉर्ड को 4 बार बनाया है। और दसवां रिकॉर्ड, Pathaan पहली फिल्म होगी अक्रॉस ऑल लैंग्वेजेस जिसने हिंदी में 400 करोड़ की कमाई सबसे जल्दी की हो। It is the fastest film to enter 400 crore net in Hindi market, faster than KGF 2 and even Baahubali 2। दोस्तों, ये 10 रिकॉर्ड है जो कि बहुत स्पेशल है और इसके अलावा भी बहुत सारे रिकॉर्ड्स है जो Pathaan ने तोड़े हैं। Shahrukh khan ने यह साबित कर दिया है कि वो कितने बड़े सुपरस्टार्स हैं। 4 साल बाद उन्होंने कमबैक किया और हर एक रिकॉर्ड को ध्वस्त कर दिया, तबाह कर दिया। अब किसी भी फिल्म के लिए ये आसान नहीं होगा कि वो Pathaan के रिकॉर्ड्स को तोड़ पाए। सिर्फ पुष्पा 2 और टाइगर 3 नियर अबाउट एक ऐसी फिल्म है जो इनके रिकॉर्ड को छू सकती है या इनके नजदीक आ सकती है। इसके अलावा 2-3 सालों में ऐसी कोई फिल्म मेरे हिसाब से तो नहीं आने वाली है जो Pathaan के रिकॉर्ड्स को छू सकती है। Signing off, Sumit Kadel, thank you.